टीवी पर एक लंबी पारी खेलने के बाद एक नई पारी खेलने के लिए रेडी है अंकिता जो जलकरी बाई बनकर आई है आज यहां मतलब आज नहीं आई लेकिन जलकरी बाई प्ले करने वाली यह मनी करने का में तो कैसा होने वाला है यह रोल और कितना अलग होगा पहले क सबसे पहले तुम आपको कहना चाहँगी वेलकम बाक मुझे जलकरी के बारे में क्या को जलकरी एक ऐसा कारेक्टर है जो बहुती पावफुल कारेक्टर है जो जैसी आज की लड़किया होती है जैसी होनी चाहिए काईदे से वो उस जमाने की लड़की थी और वो वैसी थी वेरी पावफुल, वेरी ब्रेव, किसी से नडरने वाली और सही और गलत जो उसको फील होता था उसके लिए वो स्टैंड लेने वाली सबको बताने वाली कि मुझे यह लगता है तो मैं यह करूँगी वो किसी से भी जगड सकती थी So I guess she's a very interesting character और यह रानी लक्ष्पी बाई जो फिल्म आरी है हमारी उसमें मनी करनी का में वो बहुत एक एहम character है वो जो होती है वो डिस्गाइस करती है रानी लक्ष्पी बाई के हो Basically वो रानी लक्ष्पी बाई और मनी करनी का यह रानी लक्ष्पी बाई और जहलकरी बाई यह एक जैसे दिखते थे तो वो कभी भी बिटिश के सामने जाती थी तो जहलकरी बाई जाती थी वो डिस्गाइस करती थी Basically तो कितना महनत लगी इस रोल को निभाने में कितनी sword fighting horse riding क्या क्या सिखा बहुत महनत लगी है बहुत सब की महनत हो बहुत जादा सबने महनत किये sword fighting horse riding थी और हम लोगों ने gun shoot किये actually original guns जो होते हैं तो वो किया है और horse riding सबसे difficult था मेरे लिए बहुत difficult था क्योंकि horse दिन बैटकर आपके thighs पूरे sore हो जाते थे तो बहुत difficult लगता था लेकिन हा मुझे sword fighting बहुत interesting लगता था क्योंकि तलवार से से मारना वारना लोगों को थोड़ा अच्छा लगता है so मैंने वह बहुत इंट्रेस्स के साथ सीखा पर बहुत मजाया बहुत अलग journey है और बहुत अलग type का debut मेरा जिसमें जिसमें भूण पूं कररें हूँ तो बहुत बचारा है पहीत रिष्टा की बात करें तो वहां तो कुछ घून करावा नहीं था कि सिर्फ पवीत्र रटा हिथी पुरी यहां बहुत खोन निकला है लोगों का बस उतना फरक है कितना मिस्स कर रही थी TV को? TV तो हमेशा मेरे साहत रहा है, ऐसा मिस्स तो मैं किसी चीज को नहीं कर रही हूँ लेकिन हाँ, आप लोगों से मिलकर बहुत अच्छा लगता है, एक पुरानी यादे ताजा हो जाती हैं वापसे, चाहिए हैं लगता है तो वो चीज़ जरूर है बट आप तो हमेशा में जहां रही हो आप हमेशा रही है तो मुझे नहीं लगता कि मैं आप लोगों ने तो मुझे नहीं किया होगा वड़ा मैं आप लोगों तो बहुत अच्छा लग रहा है वापस आगे और बहुत अच्छा लग रहा है कि I'm here to promote my film and I'm really glad that आप लोग यहां पर रहे और बुझे इंटर्फिय कर रहे है तो आगे क्या लग रहा है आगे क्या होगा आगे पता नहीं क्या होगा आगे का अभी तक कुछ इतना प्लान किया नहीं है डेब्यू के बाद सवाप कुछ होगा तो पता चल जाएगा जल्दी वेब अभी वेब सरीज खूब चल रही है सारे लोग उसमें पीरियंस दे ही रहे तो अंकिता भी कुछ ऐसा कुछ हो जाएगा अभी तक मैने वेब सरीज अभी अभी आग्चुली में सिर्फ फोकॉस 25 जानुरी जब तक मेरी मनी खानिकार रिलीज नहीं होती तब तक मैं कहीं फ चानुरी नहीं सित बहुत छज़ाए तॉति भागी तो लग अच्छी ग्रॉट मुप र हांट मैं कम करसे की ज़ा ऐसेरी में मोस्तों पर नब आज आए ती को तो उससे पेरी बहुत चीछी टीए त ही सब लड़किय थी पूरे सेट फिर लड़किय में के अँक्कुली और वोड़ी थी हमारे वुमिन्स पावजोती है वो पूरी खड़ी थी वहां पर तो सबके साथ मिलकर बहुत अच्छा लगा है और कंगना के सबस्पेशली मैं बहुत कुछ सीखा है युनो डिस्सिप्लिन सीखा है काम के लिए और अच्छी चीजे सीखें तो बहुत है युनिन सीखें आए युनिन सीखें है कामल सर आएथे वैभौ Tattwa वादी की बहुत सारे लोगा एते और इसे तर मारा ट्रेलर लाुच पाला दा तो और एक्साइच्पेंट था चीज के लिए तो अब्हुत मजा आया का मेरे झाला डूद के आए तो तो ऑप ल जो बहुत अच्छा होगा अब तक तो अच्छा ही हुआ है लाइफ मैं आप प्रेंग की लोगों को एफिल्म बिल्कुल अच्छी लगने चाहिए क्योंकि इस वरी इंपॉर्टन फिल्म एंड यह सब को देखना चाहिए यह हम अपनी हिस्ट्री कही नहीं भूलते जा रहे है मुझे जन्यूनरी लगता है कि हर छोटे से छोटे बच्चे को एफिल्म देखकर से अहसास होना चाहिए और यह होना चाहिए कि I am proud to be an Indian you know यह बोलना चाहिए तो क्या कहना चाहिए अपने फैंसे जो इतने सालों से कहेंगे अब रस्ता देख रहे थे और अब अंकिता साम को और हमारी फिल्म मनी करने का को सो प्लीज आपका बहुत सारा प्यार दीजिये और आपका सपोर्ट बहुत जरूरी है तो थैंक यू